हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला के आईजीमसी अस्पताल के न्यू ओपीडी ब्लॉक के टॉप फ्लो में बनी डॉक्तरों की कैंटीन में गुरुवार सुबह अचानक आग लग गई बताया जा रहा है कि गैस सिलिंडर फटने के चलते ये घटना घटी है आग की घटना के बाद यहां पर अफरात अफरी का माहौल बन गया मरीज और उनके तीमारदार घटना के बाद यहां से भागते नजर आए जबकि अस्पताल के कर्मी पानी से आग बुझाने का प्रयास कर रहे थे बता दे की पुराने भवन से आईजिम सी आने वाली सड़क टूटी है इस लिहाज से यहां पर अगनिश्मन की गाड़ियां भी पहुँचने में काफी मशक्कत का सामना करना पड़ा फिलहाल फायर ब्रिगेड आग पर काबु पाने में जुटी है कैंटीन में सैकडो मरीजों के तीमारदार खाना खाते हैं